में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और बात करेंगे इस वीडियो में हम Nifty and bank Nifty option chain के बारे में, उसको समझने की कोशिश करेंगे, अंडरस्टैंड करेंगे Monday का ट्रेडिंग सेशन हमारे लिए कैसा रह सकता है और Monday आपको क्या-क्या सावधानियां रखनी है, इस चीज़ को हम समझने की कोशिश करेंगे। तो जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इन डाटा पे और समझते हैं यहाँ पे कि Monday का ट्रेडिंग सेशन कैसा रह सकता है। एक गैप डाउन ओपनिंग के बाद मार्केट में काफ़ी अच्छी रिकवरी देखने को मिली थी, बट उस रिकवरी में एक वॉलेटिलिटी क्रिएट रही, क्योंकि आज पूरा दिन आप देख सकते हो मार्केट ने पूरा आप ये मॉर्निंग में गैप डाउन हुआ, नीचे गया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया और फिर ऊपर, यानी पूरा एक साइडवेज वॉलेटाइल मूव यहाँ पे रहा है। अब यहाँ पे Monday का ट्रेडिंग सेशन कैसा रह सकता है और Monday के ट्रेडिंग सेशन में आपको क्या-क्या सावधानियाँ रखनी चाहिए, इस चीज़ को हम समझने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि ग्लोबल मार्केट में जो प्रॉफिट बुकिंग चल रही है या फिर सेल ऑफ चल रहा है वो अगर कंटिन्यू बढ़ता है तो हमारे लिए अब कौन से इंपॉर्टेंट लेवल खुलेंगे, इसको हम समझने की कोशिश कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम Option Chain को यहाँ पे देखते हैं। तो Option Chain में अगर हम यहाँ पे देखने की कोशिश करें तो एक बार इसको रिफ़्रेश करता हूँ, यहाँ पे Option Chain आपके यहाँ पे क्लियरली दिखेगा। यहाँ पे आप अगर देखोगे तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि आपको यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है निफ्टी कहाँ पे क्लोज हुआ है, 17,600 के पास, यानी ये लेवल पे क्लोज हुआ है। ठीक है, 17,600 की जो पुट है वहाँ पे आपको दिख रहा है करीब 37 लाख का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे खड़ा हुआ है। ठीक है, क्योंकि आज गैप डाउन ओपनिंग हुई थी तो यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट बढ़ के आया, यहाँ पे आप देख रहे हो क्योंकि पुट के प्रीमियम जंप हुए थे तो पुट राइटर को एक अच्छा मौका मिला है यहाँ पे पुट राइट करने का। 17,500 की बात करते हैं तो यहाँ पे 41 लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है पुट साइड पे। ऊपर बढ़ते हैं तो 17,700 की पुट पे कितना है, 17 लाख का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे। अगर कॉल की बात करें 17,500 की कॉल पे सिर्फ 15 लाख का ओपन इंटरेस्ट है, इसका मतलब क्या है 17,500 450 के लेवल पे आपको सपोर्ट मिलता हुआ दिखाई देगा। जब तक यहाँ ओपन इंटरेस्ट नहीं बढ़ रहा है तब तक यहाँ पे 17,500 के नीचे शॉर्ट करना थोड़ा सा डेंजरस हो सकता है। 17,600 की बात करते हैं तो यहाँ पे भी 28 लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है, जो कि पुट के मुकाबले काफ़ी कम है कंपेयर किया जाए तो। इसीलिए यहाँ पे नीचे से निफ्टी में कंटिन्यूसली बाउंस बैक आ रहे थे, क्योंकि जो कॉल राइटर्स हैं वो नीचे की तरफ शिफ्ट नहीं हो रहे हैं, उनको ऐसा लग रहा है मार्केट नीचे से बाउंस करता रहेगा, ऑलरेडी ऊपर से 700-800 पॉइंट गिर गया है, तो उसी वजह से यहाँ पे नीचे call writer aggressively call write नहीं कर रहे हैं। 17,700 पे आपको 33 लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है यहाँ पे, और पुट पे आपको 17 लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है। यानी अब आपके लिए तेज़ी का जो व्यू बनेगा वो 17,800 निकलने के बाद ही बनेगा। ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए, क्योंकि यहाँ पे ये जो कॉल राइटर्स हैं ये यहाँ पे चाहेंगे कि मार्केट कंटिन्यूसली 17,800 के नीचे ही बना रहे, ताकि यहाँ पे एक पर्टिकुलर रेंज के अंदर मार्केट घूमे, और जो पुट राइटर्स हैं वो चाहेंगे कि 17,500 के ऊपर मार्केट बना रहे। तो ये आपकी एक पर्टिकुलर रेंज है जो कि 17,500 से लेकर 17,800 की होनी चाहिए। अब यहाँ पे अगर समझ लेते हैं कि अगर यहाँ पे कोई सेल ऑफ बढ़ता है तो चार्ट पे कैसे हमें सिग्नल्स दिख रहे हैं, तो चार्ट को अंडरस्टैंड करते हैं और देखते हैं कि चार्ट पे निफ्टी कैसा दिख रहा है।
तो सबसे पहले निफ्टी का हम क्या करेंगे, एक डे चार्ट देखेंगे और डे चार्ट पे सबसे अच्छी चीज़ क्या हुई है कि निफ्टी ने आज अपने एक साइकोलॉजिकल लेवल सत्रह पाँच सौ को होल्ड किया और एग्जैक्टली वहीं से इसने दो बार बाउंस किया है। अगर आप देखोगे यहाँ पे तो आपको दिखाई देगा, ये देखो आपका ये बाउंस था, उसके बाद सेम इसने सत्रह पाँच सौ को ब्रेक किया, इमीडिएटली बाउंस करके ऑलमोस्ट इसने सत्रह हज़ार छः सौ के ऊपर ही कामकाज किया। मैक्सिमम टाइम इसके नीचे जितनी देर गया बाउंस बैक कंटिन्यूसली आता रहा है। ठीक है, अब यहाँ पे हो क्या कर सकता है इसको हम समझते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे अगर पंद्रह मिनट की आप यहाँ पे चार्ट लगाओ तो अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको एक, एक अगर इस तरीके से अगर आप खींचने की कोशिश करोगे तो ये एक ट्रेंड लाइन सी आपकी बनती हुई दिखाई दे रही है। ठीक है, और अगर ये ब्रेक होती है तो आपको एक अच्छा मोमेंटम ऊपर की तरफ देखने को मिल सकता है। अगर यहाँ पे मैं इस ट्रेंड लाइन को थोड़ा सा फ्रेशली अगर लाइन से ड्रॉ करना चाहूँ तो उसको समझते हैं। ठीक है, ये हमने एक पुल दिखाया था, यहाँ से हमारी एक गिरावट स्टार्ट हुई थी। ठीक है, और यहाँ से इसको मैं इस तरीके से मार्क कर ले रहा हूँ। ठीक है, तो आपको इस पे फोकस रखना है। तो कहीं ना कहीं ये चीज़ हमें बता रही है कि जो मार्केट है अब अगर यहाँ पे ग्लोबल सेल ऑफ नहीं आता है तो यहाँ पे क्या है कि अब मार्केट धीरे धीरे रिकवर करने की कोशिश करेगा, और अगर नहीं तो अगर नहीं रिकवर करता है तो ये इसी जोन के अंदर कंसोलिडेशन करता रहेगा, जो कि है आपका सत्रह आठ सौ से लेके सत्रह पाँच सौ के इस जोन के अंदर आपका कामकाज रहेगा। अगर इसके ऊपर निकलता है, इसको आप यहाँ कर लो, ठीक है, ये लेवल ब्रेक होता है तब हम तेज़ी की बात करेंगे, अदरवाइज़ हम इसी चैनल की बात करेंगे अगले दो से तीन ट्रेडिंग सेशन की। ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए। ये ट्रेंड लाइन यहाँ पे ब्रेक नहीं हुई है क्योंकि ये प्रॉपरली खिंची नहीं है। अगर ब्रेक, ये आप देख सकते हो थोड़ी सी प्रॉपर खिंची नहीं है, ये थोड़ी सी ऊपर आएगी इस तरीके से अराउंड। तो सिंपल सी चीज़ ये है कि आज का हाई आपके लिए इम्पॉर्टेंट है। अगर इस हाई के ऊपर ट्रेड करते हैं आप तो यहाँ पे हम सत्रह आठ सौ तीस तक के टारगेट के लिए प्ले आउट कर सकते हैं। ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए निफ्टी के अंदर। bank nifty की बात करते हैं तो bank nifty को देख लेते हैं हम। bank nifty के लिए यहाँ पे आपको दिखेगा bank nifty का अगर मैं 15 मिनट चार्ट लगाता हूँ तो bank nifty ने एग्जैक्टली ये जो यहाँ से जो ब्रेकआउट दिया था उसी लेवल से इसने सपोर्ट कंटिन्यूसली लिया। और आज के दिन में एक अच्छी बात इसने ये है कि अपने जो डे लो है उसको बिल्कुल भी ब्रेक नहीं किया था, एग्जैक्टली वहीं से इसने बाउंस बैक कंटिन्यूसली दिया है। तो अगर यहाँ पे 15 मिनट की चार्ट लगाता हूँ तो यहाँ पे आपको जो हम ट्रेंड लाइन की बात कर रहे थे पिछले कुछ दिन में, आप देख सकते हो उसी ट्रेंड लाइन की हम दोबारा से बात करेंगे।
ये देखो, ये ट्रेंड लाइन है जिसके ऊपर यहाँ पे ये ब्रेकआउट आया था तो स्ट्रॉन्ग मूवमेंट देखने को मिला था और अभी इसी ट्रेंड लाइन के आसपास हम दोबारा से अटक रहे हैं। आप देख रहे हो कल के ट्रेडिंग सेशन में भी हम इसी ट्रेंड लाइन के आसपास दोबारा से अटके थे, यहाँ पे अटके, यहाँ पे अटके, फिर यहाँ पे अटके और अब हमें इसी के ब्रेक होने का इंतज़ार है। तो सिंपल ही चीज़ ये है कि आपको अगर आप इस ट्रेंड लाइन के ऊपर निकलते हो या फिर आप अड़तीस हज़ार के ऊपर निकलते हो तो आप समझ सकते हो कि आपके लिए जो एक गिरावट थी वो अब कंप्लीट हो सकती है और उसके बाद एक अच्छा मोमेंटम आपको देखने को मिल सकता है, खासकर Bank Nifty के अंदर। तो Bank Nifty पे आप नज़र रखो क्योंकि Bank Nifty कंटिन्यूसली होल्ड करने की कोशिश कर रहा है। थोड़ा सा एटमॉस्फेयर ठीक हुआ, ग्लोबल मार्केट में रिकवरी आई तो Bank Nifty शॉर्टअप कर सकता है, इसके अंदर बहुत अच्छा मोमेंटम आपको मिल सकता है। तो आप अड़तीस हज़ार पे नज़र रखो, अगर अड़तीस हज़ार ब्रेक होता है तो आप यहाँ पे तेज़ी कर सकते हो। उसके लिए जो टारगेट होगा पहला वो होगा अड़तीस तीन सौ, और अड़तीस तीन सौ ब्रेक होता है तो फिर सीधा सीधा टारगेट आपका कितना आएगा, उनतालीस हज़ार, यानी थर्टी नाइन थाउजेंड के टारगेट के लिए हम प्ले कर सकते हैं Bank Nifty के अंदर। बात कर लेते हैं ग्लोबल मार्केट की, तो डाउ फ्यूचर देख लेते हैं, डाउ फ्यूचर कैसा कामकाज कर रहा है। अभी करंटली 50 पॉइंट ऊपर कामकाज कर रहा है और नैस्डैक फ्यूचर भी देख लेते हैं तो नैस्डैक फ्यूचर कैसा कामकाज कर रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे 72 पॉइंट नेगेटिव कामकाज कर रहा है। तो अगर ग्लोबल मार्केट में रिकवरी या फिर वो स्टेबलाइज होने की कोशिश करते हैं, अपनी वॉलेटिलिटी को थोड़ा सा कम करते हैं, तो यहाँ पे हमारे मार्केट के लिए अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलेगी, क्योंकि यहाँ पे मार्केट आगे आने वाले दिनों में Bank Nifty बहुत अच्छा मूव दे सकता है। इस चीज़ को आप क्लियरली समझ लीजिए। अगर ये थर्टी एट फाइव हंड्रेड के ऊपर क्लोज दे देता है तो फिर आपके लिए जो टारगेट होगा वो लाइफ टाइम हाई का ही यहाँ पे खुलेगा। पोजिशनल बेसिस की बात कर रहा हूँ मैं, इंटरडे बेसिस की बात नहीं कर रहा हूँ। तो Monday आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है, अगर ये रिकवरी कंटिन्यू दिखाता है और अड़तीस हज़ार के ऊपर निकल जाता है तो जाहिर सी बात है फिर आपको नेक्स्ट वीक बजट के आसपास आपको एक अच्छा मोमेंटम देखने को मिल सकता है Bank Nifty के अंदर। तो I hope दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।